नमस्कार दोस्तों, आइए बात करते हैं। अभी बहुत चर्चा में है कि आरक्षण Supreme Court ने SC/ST के लिए कुछ बोल दिया, उनके उपवर्गीकरण पर कुछ एक सेंटेंस आया है, लोग उससे बहुत ज़्यादा परेशान हैं। मैं आपको ज़मीनी स्तर पर अपने केवल विचार व्यक्त करूंगा, इसका ऑफिशियली कोई संदर्भ नहीं है, लेकिन हाँ हम समझे ज़रूर हमारे देश में आखिर हुआ तो वो क्यों हुआ और उसके क्या रीज़न थे, किस बेस पर Supreme Court ने ऐसी बातें बोली। आप देश के सशक्त नागरिक हो और सशक्त नागरिक को सारी चीज़ें जाननी चाहिए। आप न्यूज़ में देखेंगे बहुत कुछ वहाँ पे बोल रहे हैं, कुछ पक्ष में बोल रहे हैं, कुछ विपक्ष में बोल रहे हैं। हम एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले हैं तो हमें पक्ष वाला भी सुनना है, हमें विपक्ष वाला भी सुनना है, चलना दोनों के बीच से, क्योंकि हमारे देश में कुछ लोग बड़ाई करते हैं, कुछ लोग बुराई करते हैं, और सज्जन पुरुष वही है जो दोनों के बीच का रास्ता निकाल ले। अच्छा परिवार उसी का चलता है जो इनकी भी बात सुने, उनकी भी बात सुने, दोनों को सुनकर सही रिजल्ट निकालकर बात करे। तो आइए मैं आपको समझाता हूं थोड़ा सा कुछ अच्छी बातें आरक्षण के बारे में। सबसे पहले शुरुआत कैसे हुई वो आप सबसे बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो समझ लीजिएगा। एक तो आपका आर्टिकल 341 और 42 में शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए कुछ चर्चाएं की गई हैं। कहां पर? आर्टिकल नंबर 341 और 42 में पूरे भारत में अगर राष्ट्रपति को लगे तो राष्ट्रपति शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, ओबीसी के लिए, एंग्लो इंडियंस, अन्य अन्य के लिए कुछ प्रावधान कर सकता है किसी भी जगह पर। और इसका प्रभाव देखने को मिलता है लोकसभा विधानसभा में, जहां पर कुछ सीटें शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, इवन एंग्लो इंडियन के लिए भी कुछ सीटें आपको मिल जाएंगी। 330, 331, 332 आर्टिकल के तहत ये मिल जाएंगी। लोग पढ़ते हैं, लोग समझते हैं, अपने लिए भी ये इंपॉर्टेंट था कि भाई 331 में क्या है, 332, 333 में क्या है। अब अगर रिजर्वेशन की बात करें तो क्या 15-16 में भी कुछ लिखा हुआ है? आर्टिकल 15 में कहा गया धर्म, जाति, नस्ल, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक स्थलों पर भेदभाव नहीं होगा। तो 15 में रिजर्वेशन शब्द नहीं है आर्टिकल 15 में। बात करते हैं आर्टिकल नंबर 16 की। आर्टिकल 16 के क्लॉज नंबर 4 में कहा गया कि सरकारी नौकरी में आरक्षण दिया जा सकता है जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं। आर्टिकल नंबर कौन सा है? आर्टिकल नंबर 16 क्लॉज 4 में कहा गया कि किसी भी वर्ग का जिसकी अपनी संख्या कम है, जिसकी अपनी जनसंख्या कम है या नौकरी में परसेंटेज कम है, उसको रिजर्वेशन दिया जा सकता है। और इसी बात का प्रयोग करते हुए हमारे संविधान की इस पावर का प्रयोग करते हुए साल 1950 और उसके बाद से कंटिन्यू ऐसा रहा कि शेड्यूल कास्ट को सरकारी नौकरी में रिजर्वेशन दिया गया, शेड्यूल ट्राइब्स को भी रिजर्वेशन दिया गया। शेड्यूल कास्ट का 15% रिजर्वेशन दिया गया, शेड्यूल ट्राइब्स को 7.5% का रिजर्वेशन दिया गया। ये व्यवस्था थी। ओबीसी वाले भी पिछड़े थे, उन्होंने भी कहा हमें भी रिजर्वेशन चाहिए, तो सरकार ने 1990 नवासी नब्बे में उनको भी रिजर्वेशन दे दिया, ओबीसी को भी। अगर हम समझें तो 1989 के बाद ओबीसी को भी रिजर्वेशन मिलता है कितने परसेंट का? थोड़ा सा थोड़ा सा क्या बहुत सारा है, 27 परसेंट का रिजर्वेशन मिलता है। और इसी साथ जनरल वालों को भी रिजर्वेशन मिलता है, लेकिन इंदिरा साहनी केस में Supreme Court जो है उसको बोलता है कि भाई रिजर्वेशन 50 परसेंट से ज़्यादा हो गया तो हम वो नहीं देंगे। तो मंडल का मंडल का केस बना और वो मना कर दिया गया। अब बात करते हैं जो अभी जो डिसीजन आया Creamy Layer वाला, तो इस पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं और आपको मैं कुछ डेटा बताता हूं। अगर आप यूपीएससी के रिजल्ट को देखें, मैं बस एक अपने तरफ से अपने नॉलेज पर आपको बता रहा हूं, इसका राइस स्मार्ट से स्पेशली कोई रिलेशन नहीं है, ऑफिशियली नहीं है, मैं अपने व्यूज आपको दे रहा हूं, वो व्यूज मेरे आप समझिएगा। अगर हम यूपीएससी के रिजल्ट को देखें तो यूपीएससी में एक ट्राइब्स है राजस्थान में मीणा जनजाति, और इनका जो सिलेक्शन है 25 से 30 स्टूडेंट हर साल सेलेक्ट होते हैं यूपीएससी में अकेले। और ये जो है ये आपके शेड्यूल्ड ट्राइब्स में आ गए, इनका सिलेक्शन होता है। बाकी के हमारे देश में जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं उनका, हमारे देश में हजारों प्रकार की जनजाति है, 75 तो पीवीजीटी में आती है, 75 जनजाति ढेबर कमीशन के कहने पर बनाई गई थी। उनके तहत जो 75 जनजाति जो बिल्कुल पिछड़े हुए हैं, जिन तक कोई पहुंच नहीं है, उन लोगों के बारे में सोचिए, उनके पास तो कुछ भी नहीं है, उनको क्या नौकरी में कैसे हो, तो उनके पास भी रिजर्वेशन वही है जो इनके पास है, लेकिन उनके पास रियलिटी में नौकरी नहीं है। तो Supreme Court में ये केस आया साल 2004 में, और 2004 में Supreme Court ने डिसीजन दिया कि भाई देखो, हम जो हमारे देश में जनरल कैंडिडेट हैं, हमारे देश में ओबीसी हैं, शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब्स हैं, तो हम शेड्यूल कास्ट में दो लेयर नहीं बनाएंगे। अर्थात कुछ ऐसे लोग हैं जिनको गवर्नमेंट जॉब मिल गई है, कुछ लोग हैं जो अभी भी नॉन गवर्नमेंट जॉब वाले हैं, तो हम इसके दो पार्ट नहीं करेंगे कि जिनको गवर्नमेंट जॉब मिल गई है उनको नौकरी ना दें और जो अभी हमारे नॉन गवर्नमेंट वाले हैं केवल हम उनके लिए रिजर्वेशन दें। तो ये Creamy Layer हो जाएगा, ये लाइन बनेगी कि जो 10 लाख से ज़्यादा कमाते हैं उनको रिजर्वेशन नहीं देंगे, जो 10 लाख से कम कमाते हैं उनको रिजर्वेशन देंगे। तो ये Creamy Layer की लाइन थी। Supreme Court ने कहा हम ऐसी कोई लाइन ड्रॉ नहीं करेंगे, ये बिल्कुल गलत है। अभी क्या हुआ, अभी के रिजल्ट में जो अभी चर्चा में है, Supreme Court में अभी जो नए आपके भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं यानी कि डीवाई चंद्रचूड़ जी, उन्होंने कहा कि देखो भाई ये जो शेड्यूल कास्ट है इसमें बहुत से लोग हैं और इसमें बहुत से ऐसे लोग हैं जो गरीबी रेखा के ऊपर जा चुके हैं, कुछ लोग हैं गरीबी रेखा के नीचे।
मैं एग्जैक्ट वर्डिंग नहीं कर रहा हूं, बट कहने का संदर्भ उनका शायद ऐसा रहा हो। और उसमें उनका यह मानना है जो गरीबी रेखा से ऊपर जा चुका है इसे रिजर्वेशन ना देकर हम केवल इसको रिजर्वेशन दें ताकि यह भी समाज की मुख्य धारा से जुड़ सके। और कहीं ना कहीं शायद आरक्षण का मतलब भी यही रहा होगा कि जो गरीब व्यक्ति है उसको हम रिजर्वेशन उपलब्ध कराएं, उसे आरक्षण दें ताकि वो मुख्य धारा से जुड़ पाए, गरीब तबका जो था। इसीलिए ओबीसी के लिए शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब सबके लिए आया। तो अब डीवाई चंद्रचूड़ जी ने क्या कहा कि भाई जो राज्य सरकारें हैं, स्टेट गवर्नमेंट, वो अपने राज्य के स्तर पर कानून बना सकती हैं कि कोई ऐसी जनजाति अगर उसका रिप्रेजेंटेशन सरकारी नौकरी में पर्याप्त मात्रा में है तो उसे अब हम Creamy Layer में काउंट करें और उसे हम जो रिजर्वेशन का उसे लाभ मिल रहा वो हम उससे समाप्त कर सकती है राज्य सरकार। तो इस बात पर पूरे देश में बवाल हो रहा है, लोग अपनी अपनी बातें बोल रहे हैं, सबको अपना अपना बोलने का अधिकार भी आर्टिकल 19 क्लॉज 1 के तहत। मैं आपको जो समझा रहा हूं, मेरा राजनीति से कोई मतलब नहीं है, आप स्टूडेंट हो तो आपको क्या समझना चाहिए वो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी ये जो सिस्टम चला क्या ये सही है क्या ये गलत है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि क्या आरक्षण होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। तो यस, आरक्षण होना चाहिए, मेरा पर्सनल व्यू है और यूपीएससी भी यही मानता है कि आरक्षण होना चाहिए और आरक्षण जाति के आधार पर नहीं, कर्म के आधार पर नहीं, आरक्षण होना चाहिए आय के आधार पर, इनकम बेस पर। जो गरीब है उसे आप रिजर्वेशन दो, जो अमीर हो चुका है किसी भी जाति किसी भी धर्म का उससे कोई मतलब नहीं है, सब खत्म कर दो। लेकिन ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि भारत से जाति व्यवस्था खत्म कर दी जाए। मत करो जाति व्यवस्था खत्म, लेकिन एक इनकम का स्लैब बनाओ जो उसके नीचे उनको सबको दे दो। सरकार को कभी-कभी बातें अच्छी भी लगती हैं, सरकार ने इसका प्रोविजन भी किया, वो भी मैं आपको समझाता हूं। हमारे देश में जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके दो पार्ट हो चुके हैं। साल दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे में भी किए गए थे, वो नहीं सक्सेस रहा तो 2019 में मोदी जी ने कर दिया। एक कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में ऊपर हैं, एक जनरल कैंडिडेट नीचे, और उनको नाम दिया गया इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन। इन्हें अलग से सरकारी नौकरी में रिजर्वेशन 10% का है, पहली बात। दूसरा, हम ओबीसी की बात करें, ओबीसी में भी दो लेयर हैं, एक Creamy Layer ऊपर और एक Creamy Layer नीचे। यानी कि अगर कोई व्यक्ति 8 लाख से ज्यादा कमा रहा है तो गरीबी रेखा से ऊपर है या उनकी Creamy Layer के ऊपर है, उसे रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, केवल इसे रिजर्वेशन मिलेगा जो ओबीसी का रिजर्वेशन है 27%। अदरवाइज वो जनरल में तो फाइट कर ही सकता है।
ये भी ऐसा नहीं कि इसे नौकरी नहीं मिलेगी, इसे भी नौकरी मिलेगी, लेकिन इसको किसमें नौकरी मिलेगी? तो बिना आरक्षण की जनरल सीट में नौकरी मिलेगी। इनके लिए भी वही कॉन्सेप्ट है, ये भी आया, व्यवस्था बनी। तो यही व्यवस्था कही जा रही है कि शेड्यूल कास्ट में भी की जाए। अब लोग कह रहे हैं कि अभी इसकी कोई जरूरत नहीं थी, Supreme Court ने जबरदस्ती इंटरफेयर किया, अलग अलग नाना प्रकार की चीजें हैं। मैं आपको थोड़े से कुछ और डेटा देता हूं जो आप देखिएगा रिजर्वेशन क्यों जरूरी है। और ये जो व्यवस्था उन्होंने बोली है मेरे हिसाब से बिल्कुल जायज़ है कि भाई जो व्यक्ति गरीब है उसे भी तो नौकरी दो, जिसके घर में एक भी नौकरी नहीं उसे भी तो नौकरी दो, उसे भी तो नौकरी चाहिए। हाँ, पहला क्वेश्चन ये है कि क्या नौकरी है, क्या सरकार नौकरी दे रही है और कितनी सरकारी नौकरी दे रही है, पहला तो यही क्वेश्चन है। बट वो थोड़ा राजनीतिक मुद्दा हो जाता है, नौकरी तो आ ही रही है, वैकेंसी तो आ ही रही है, तो वो व्यवस्थाएं चलती रहेंगी। आइएगा मैं आपको कुछ डेटा देता हूं, वो आप समझिएगा कैसा डेटा है। आइएगा मैं आपको समझाता हूं कि विभिन्न अखबारों में जो न्यूज़ आई, जैसे जनसत्ता की एक न्यूज़ है, अलग-अलग न्यूज़ जो है, जो इधर उधर डेटा मिला है वो मैं आपको बता रहा हूँ। जनसत्ता 2022 की रिपोर्ट है कि हमारे देश में 5.12 लाख कर्मचारी सरकारी नौकरी में है, जिनमें शेड्यूल कास्ट के 17% हैं। ये जितना भी डेटा लिखा हुआ है ये सभी डेटा आपका grade A, grade B, grade C, इन तीनों को मिलाकर यहां पे डेटा दिया गया है। 17%, 6% शेड्यूल ट्राइब्स, 20% ओबीसी। अब आप समझो यहां पर अगर हम शेड्यूल कास्ट के रिजर्वेशन की बात करें तो कितना है? 15%। ओबीसी का रिजर्वेशन कितना है? 27%। शेड्यूल ट्राइब्स का रिजर्वेशन कितना है? 7.5%। यहां तो शेड्यूल कास्ट का 17% है, यानी कि शेड्यूल कास्ट की नौकरी ज्यादा है। लेकिन यही चतुराई समझनी है, क्योंकि ज्यादा क्यों है? क्योंकि लोअर ग्रेड पे शेड्यूल कास्ट है, जो अपर लेवल है वहां पे इतना नहीं है। ओवरऑल चूंकि नौकरी भी नीचे वाली ज्यादा होती है, ग्रेड सी की ज्यादा होगी, ग्रेड बी की कम होगी, ग्रेड ए की थोड़ी और कम होगी, तो जब ओवरऑल निकाला जाता तो यहां पर है। अच्छा, शेड्यूल ट्राइब्स वो भी बेचारे पूरे नहीं, 7.5 होने चाहिए। ओबीसी 27% होना चाहिए था, ये भी आपका क्या है, कम ही है। यही डेटा आगे वाले में मैच कीजिएगा। इसी में जब हम केवल ग्रेड ए की बात करें, ये तो एबीसीडी पूरा हो गया, एबीसी तक, डी नहीं है, डी में तो जनरल वाले है ही नहीं, वो जाते ही नहीं है। जब हम केवल बात करें ग्रेड ए की, तब 12% शेड्यूल कास्ट है, होना कितना चाहिए था, 15%, कम हो गया। शेड्यूल ट्राइब्स कितना होना चाहिए था, 7.5%, ओबीसी कितना होना चाहिए था, 27%, ये घट गया। इसलिए आरक्षण थोड़ा और जरूरी है। वहीं कैबिनेट लेवल पर आप देखिएगा तो जनरल के 81 हैं, शेड्यूल कास्ट के 6, शेड्यूल ट्राइब्स के 1, ओबीसी के 2। अगर हम टोटल काउंट करें तो 81 और ये आपका 6 3 9 यानी कि 90 सीट है। तो 90 सीट के हिसाब से कम से कम अगर हम परसेंटेज निकालें तो इतना तो बिल्कुल भी नहीं आएगा। ओबीसी के तो 27% है, यानी कि कम से कम 20-22 तो होने चाहिए थे, और हैं कितने, 2 ओबीसी में कैबिनेट लेवल के लोग हैं।
इसलिए आरक्षण का आवश्यकता है, होना चाहिए। और उपवर्गीकरण भी उन लोगों के लिए जरूरी है जो बिल्कुल समाज के निचले तबके पर मौजूद हैं। एक और एग्जाम्पल, हाई कोर्ट में जजों की नियुक्ति हुई साल 2018 से 2023 के बीच में 650, जिसमें होना क्या चाहिए था, इसका परसेंटेज आप निकाल लीजिएगा, शेड्यूल कास्ट का 15%, शेड्यूल ट्राइब्स का 7.5%, ओबीसी का 27%। इसमें 600 है, 600 का इसमें 6 में गुणा कर दीजिएगा, नियर अबाउट वही निकाल लेंगे, 15 छक्का 90, कम से कम 100 होने चाहिए थे। कितने हैं? 23 जज। शेड्यूल ट्राइब्स के साथ होने चाहिए थे तो सात सत्संग अड़तालीस, सॉरी छह सात बयालीस, तो आपका यहाँ पे बयालीस जगह कितने हैं? बयालीस से ज्यादा पचास तक होने चाहिए थे, है कितने? दस। ओबीसी के कितने होने चाहिए थे? इसको तीस मान लीजिएगा, छत्तीस अठारह एक सौ अस्सी होने चाहिए थे, कितने हैं? मैं जनरल डेटा आपको बता रहा हूं, छिहत्तर है। और माइनॉरिटी के छत्तीस ही लोगों को यहां पे हाई कोर्ट का जज नियुक्त किया गया। हाई कोर्ट में भी ये जो कैटेगरी है ये पूरी नहीं हो पा रही है। दिक्कत क्या है इसमें? दिक्कत यह है कि जब पेपर कराया जाता है, जब क्वालिफिकेशन के लिए एग्जाम कराया जाता है, तो वहां पर लोगों की जो सीटें होती है परसेंटेज संविधान के अनुरूप ही आता है, लेकिन तीन बार नौकरी निकाली जाती है और उनको वो लड़के नहीं मिलते शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब से जिनकी पोस्टिंग यहां पे होनी चाहिए थी, उतने योग्य ही नहीं मिलते। तब वो क्या करते हैं, अगले तीन साल के बाद कैरी वैकेंसी कैरी लॉ जो होता है वो खत्म कर देते, बोले अब हम इसको आगे फॉरवर्ड नहीं करेंगे, बची हुई सीट फिर से जनरल में मर्ज करके फिर से रिजर्वेशन बनाया जाता है। इस चक्कर में धीरे धीरे करके सीटें क्या हो गई, कमजोर हो गई। हो कुछ भी, क्वेश्चन है सरकार के ऊपर कि एजुकेशन को सरकार क्यों और नहीं बेहतर कर रही है क्वालिटी को लेकर। कंटेंट नहीं, अब क्वालिटी की जरूरत है कि आप बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करें ताकि शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स और आगे बढ़ सके, ओबीसी और आगे बढ़ सके। और एक बात, सबसे बड़ी समस्या है जानकारी की, जागरूकता की। आज, आज की मैं बात बताता हूं, दिल्ली के एक स्कूल में मैं गया तो वहां पे एक लड़की का दसवीं में कंपार्टमेंट आया और ग्यारहवीं में उसका एडमिशन अब तक नहीं हुआ। उसे कल या परसों पता चला कि अगर मैं दसवीं पास नहीं हूं तो ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं हो सकता। पुराना नियम है, उसके घर वालों को नहीं पता कि हमें ऐसा करना चाहिए। और अब वो परेशान है कि क्योंकि जो कंपार्टमेंट का पेपर भी दो तीन महीने में हो जाता उसकी भी डेट निकल चुकी है, यानी कि अब उसका एक साल बर्बाद होगा, पढ़ाई से उसका मन क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। तो ऑलरेडी बहुत कमजोर थी तभी उसका कंपार्टमेंट आया, और अब ऐसे में जब डेट निकल गई कंपार्टमेंट पेपर की तो अब अगले साल कंपार्टमेंट यानी कि बैक आ गया, उसको पास नहीं हो पाई तो अगले साल देगी, एक साल खराब हुआ। और जब दसवीं के बच्चे का एक साल खराब होगा तो अभी वो टीन एज में चीजों को सीख रहा है और अब पढ़ाई से वास्तव में दूर चला जाएगा। तो ये जो कमी है, जागरूकता की जो कमी है, सरकार को इस पर भी थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए और Supreme Court को भी इस दिशा में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। बाकी आपको समझ में आ गया होगा आरक्षण में बवाल किस चीज को है। तो आरक्षण में बवाल वो लोग कर रहे हैं जो ऑलरेडी संपन्न हो चुके हैं और अभी चाहते हैं कि हमें और भी reservation मिलना चाहिए। तो मुझे लगता है कि अपना अधिकार उन गरीब लोगों से ज़्यादा ज़रूरी है और उन लोगों के लिए हमें छोड़ना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं आपको मेरी बात समझ में आई होगी और बुरा मत मानिएगा, जो फैक्ट्स थे वही मैंने आपको बताए, जो मुझे पता था वही मैंने आपको बताया। फिर मिलूंगा, वीडियो पसंद आया तो कमेंट्स जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।